हेलो गाइस आज हम बहुत ही सिंपल रेसिपी बनाते हैं जो खाने में बहुत ही टेस्ट लगती है अब बनाना बहुत ही आसाल रस पूरी गर्मे में खाने में बहुत ही अच्छी लगती है चाहे आप इसे लंच में पनाए ये डिनर में ये दोने टाइम ही खाने में बहुत ह अच्छे लगते हैं और आम तो हमेशा अलफांसो ही होना चाहिए इस आम का कलर और टेस्ट दोनों ही बड़े मज़ेदार है आम रस्पूरी जो बहुती चल्दी और आसानी से बन जाती है आम तो गर्मियों में हर गर की शान होती है बेन आम के तो कोई खाना भी पसंद नहीं करता आम से हर गर में अलग अलग तरह की रस्पूरी की रस्पूरी की रस्पूरी पी शेयर कर रही हूँ मेरे दादी और मम अपने जमाने में आम को मसल कर हाथों से आमरस बनाते थे वो जो आमरस होता था वो बहुती मज़ेदार होता था यहां पर हमार आमरस भी रैडी हो गया है अब हमने यहां पर पूरिया भी तलगे निकाल ली है तो इसी तरीकी से ही एक कमार आम्रस और फूडी का मेल बनकर तयार दूटिया है ना कितना मज़ीदा रेसे पी आइडिया तो आप इससे ज़रू शेयर करो